Welcome everyone, my name is Abhishek Jha and I am a chartered accountant. Income tax return एक एनुअल एक्टिविटी है। हर साल टैक्स पेयर्स को अपनी अप्रैल से लेकर के मार्च तक की इनकम के ऊपर टैक्स पे करना होता है और टैक्स पे करने के बाद उनको अपनी रिटर्न tax authorities के पास फाइल करनी होती है। Income tax return filing से रिलेटेड दो चीजें होती हैं, या तो किसी पर्सन के लिए income tax return file करना mandatory होगा या फिर कोई पर्सन वॉलंटरीली यानी अपनी मर्जी से भी income tax return file कर सकता है। Voluntary filing of income tax return से रिलेटेड लोगों के मन में क्वेश्चंस होते हैं कि अगर वो अपनी income tax return voluntarily file कर देंगे तो गवर्नमेंट के पास उनकी इंफॉर्मेशन चली जाएगी, जिससे उनको कुछ इश्यू हो सकता है। तो आज के हमारे video में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि voluntary filing of income tax return के क्या बेनिफिट्स होते हैं। हमारे video में हम ऐसे सेवन बेनिफिट्स को डिस्कस करेंगे जिनके फायदे आपको मिल सकते हैं अगर आप अपनी income tax return regularly file कर रहे हो तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि ऐसे कौन से टैक्स पेयर्स हैं जिनके लिए income tax return file करना एक mandatory रिक्वायरमेंट है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला है कंपनी, उसके बाद है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप या फिर पार्टनरशिप फर्म। कंपनी और एलएलपी के लिए रिटर्न फाइल करना mandatory रिक्वायरमेंट है, इवन if उन्होंने पूरे साल में कोई रेवेन्यू अर्न नहीं किया या फिर उनको पूरे साल में सिर्फ लॉस हुआ है, हर केस में उनके लिए रिटर्न फाइल करना एक mandatory रिक्वायरमेंट है। उसके बाद है number three society and then number four local authority. Local authority का मतलब होता है म्युनिसिपल अथॉरिटीज या पंचायत, इसको हम लोकल अथॉरिटीज बोलते हैं। So local authority and society के लिए भी रिटर्न फाइल करना एक mandatory रिक्वायरमेंट है। Now we will discuss कि ऐसे कौन से टैक्स पेयर्स हैं जिनके लिए income tax return file करना mandatory नहीं है, but income tax return file करना पड़ता है अगर कुछ कंडीशंस सेटिस्फाई होती हैं तो। So as you all know, जो हमारी टैक्सेबिलिटी होती है वो होती है इनकम टैक्स के स्लैब रेट के बेसिस पे, जिसमें लिखा हुआ है कि अगर आपका इनकम सिर्फ दो लाख पचास हजार तक है तो आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। अगर आपकी इनकम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से फाइव लाख तक है तो आपके ऊपर फाइव परसेंट टैक्स लगेगा, और अगर आपकी इनकम फाइव लाख से टेन लाख तक है तो आपके ऊपर ट्वेंटी परसेंट टैक्स लगेगा, और अगर आपकी इनकम टेन लाख से ऊपर है तो आपके ऊपर थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा। तो एज you see, अगर दो लाख पचास हजार तक की इनकम है तब तक आपको कोई टैक्स नहीं देना, एंड इसी इनकम तक आपको कोई रिटर्न फाइल करने की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती। सो बेसिकली अगर आपकी इनकम लेट्स से दो लाख है या दो लाख बीस हजार है या एक लाख अस्सी हजार है या दो लाख चालीस हजार है तो आपको income tax return file करने की भी जरूरत नहीं है। ओनली अगर आपकी इनकम दो लाख पचास हजार से ऊपर जाती है तो ही आपको रिटर्न मैंडेटरीली फाइल करना पड़ता है।
बट ये जो कंडीशन है return file करने की only if your income exceeds two lakh fifty thousand, ये सिर्फ चार तरीके के टैक्स पेयर्स के लिए एप्लीकेबल है। सबसे पहला है इंडिविजुअल्स, उसके बाद आता है एसोसिएशन ऑफ पर्सन, उसके बाद है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली और उसके बाद है बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स। सो इन चार तरीके के एसएससीज की इनकम अगर ढाई लाख से नीचे है तो इनको कोई रिटर्न नहीं फाइल करनी, और अगर इनकी इनकम ढाई लाख से ऊपर है तब इनको return file करना रिक्वायर्ड होता है। Now we will discuss कि ये जो बेसिक रूल है दो लाख पचास हजार वाला for individuals, H U F, B O I and association of person, इसके क्या एक्सेप्शंस हैं। तो बेसिकली अगर आपकी इनकम दो लाख पचास हजार से नीचे भी है तब भी ऐसे कुछ केसेस हैं जिस केस में आपको return file करनी होती है as per the income tax law. So चलिए डिस्कस करते हैं उन केसेस को। सबसे पहला है, अगर आपने अपने लिए या किसी और पर्सन के लिए पूरे साल में दो लाख या दो लाख से ज़्यादा का फॉरेन ट्रैवल एक्सपेंडिचर किया है, उस केस में आपको income tax return file करनी पड़ती है। नंबर टू है, अगर आपने पूरे साल में एक लाख से ज़्यादा का बिजली बिल पे किया है, then you have to file your income tax return. Number three है, अगर आपने अपने करंट अकाउंट में पूरे साल में एक करोड़ या एक करोड़ से ज़्यादा डिपॉजिट किए हैं, then आपको ITR file करनी है। नंबर फोर है, अगर आपका कोई फॉरेन में बैंक अकाउंट है या आपने फॉरेन में कोई एसेट होल्ड करी हुई है तो आपको उसकी इंफॉर्मेशन अपने ITR के थ्रू देनी होती है। तो बेसिकली इन चार केसेस में अगर आपकी कोई इनकम नहीं भी है but still you have to file your income tax return, अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाई हैं तो। अभी तक हमने डिस्कस किया कि किस कैटेगरी के टैक्स पेयर के लिए return file करना mandatory है और किस कैटेगरी के टैक्स पेयर को return file करनी पड़ती है अगर कुछ कंडीशंस सेटिस्फाइड हैं तो। Now we will discuss कि even if your income is less than two lakh fifty thousand तब भी आपको return file क्यों करनी चाहिए। तो बेसिकली वॉलेंटरीली आपको रिटर्न क्यों फाइल करनी है और उसके क्या बेनिफिट्स हैं, आगे आने वाली स्लाइड्स में हम ये डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है claim of tax refund. Now practically होता क्या है, अगर कोई इंडिविजुअल किसी कंपनी को या थर्ड पार्टी को कोई प्रोफेशनल या कॉन्ट्रैक्चुअल सर्विसेज देता है तो वो कंपनी या थर्ड पार्टी पेमेंट करने से पहले उसके ऊपर टीडीएस डिडक्ट करती है एंड टीडीएस डिडक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर देती है। बट अगर इस केस में हम देखें, अगर उस इंडिविजुअल की पूरे साल में इनकम ढाई लाख से क्रॉस नहीं करती है then ideally उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं बनता था। बट इस केस में कंपनी ने ऑलरेडी उसकी इनकम पे टैक्स डिडक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट किया हुआ है। सो, इस केस में अगर इंडिविजुअल को वो टैक्स का पैसा गवर्नमेंट से वापस चाहिए then उसको अपनी income tax return file करनी पड़ेगी एंड ये income tax return file करके ही वो उस पैसे को एज अ रिफंड क्लेम कर सकता है।
The second benefit of filing income tax return is that it helps in availing loan from banks. This is the most common use of filing ITR. अगर आप कभी किसी बैंक के पास कोई होम लोन या किसी और टाइप के लोन के लिए अप्लाई करते हो तो जो सबसे बेसिक डॉक्यूमेंट वो आपसे मांगते हैं वो होती है आपकी इनकम टैक्स की रिटर्न। Generally बैंक्स आपसे पिछले तीन साल की या पिछले दो साल की income tax return की डिमांड करते हैं। Generally income tax return जो है वो बैंक को हेल्प करता है आपकी क्रेडिट वर्दीनेस डिसाइड करने के लिए। सो let's say अगर आपने income tax return में पाँच लाख का अमाउंट शो किया हुआ है तो आप कितने तक के लोन के लिए एलिजिबल हो, और अगर आपने दो लाख का अमाउंट शो किया हुआ है तो आप कितने तक के लोन के लिए एलिजिबल हो। ये सब चीज़ें आपकी income tax return के बेसिस पे डिसाइड होती हैं। एंड then आपकी इनकम कैसे इंक्रीज हो रही है ईयर ऑन ईयर, वो भी आपकी income tax return से जस्टिफाई होता है। एंड इवन कई बार क्रेडिट कार्ड के लिए भी बैंक आपसे income tax return की डिमांड करता है। Third benefit of filing ITR is that it helps during visa application. तो अगर किसी को इंडिया के बाहर विजिट करना है तो उसको पहले वीज़ा अप्लाई करना पड़ता है। वीज़ा अप्लाई करने के लिए जब आप फॉरेन कॉन्सुलेट के पास जाते हो तो वो आपसे income tax return की डिमांड कर सकते हैं। Income tax return कोई mandatory डॉक्यूमेंट नहीं है वीज़ा लेने के लिए, बट वो डेफिनेटली आपकी डॉक्यूमेंटेशन को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर देता है। वीज़ा अथॉरिटीज़ आपसे तीन साल या at least latest assessment year का income tax return की डिमांड कर सकते हैं। इन केस अगर आप स्टूडेंट हो या और किसी रीजन से आपने अपनी income tax return नहीं फाइल की, then in that case आप अपने पेरेंट की या अपने स्पाउस की ITR को भी शो कर सकते हो। फोर्थ बेनिफिट है carry forward of past year tax losses. हमारा जो इनकम टैक्स लॉ है वो ये प्रोवाइड करता है कि कोई भी टैक्स पेयर जिसको बिजनेस में या कैपिटल गेन का कोई लॉस हो गया है तो वो अपने इस साल के लॉस को अपने आगे वाले साल के इनकम से सेट ऑफ कर सकता है। So for example let's say financial year 1920 में अगर किसी को सौ रुपये का लॉस हुआ है तो वो अपने आगे आने वाले फाइनेंशियल ईयर 2021 के प्रॉफिट से इस सौ रुपये को सेट ऑफ कर सकता है। इससे आगे आने वाले सालों में उसे सौ रुपये पे टैक्स नहीं देना पड़ेगा। बट ये लॉस तभी कैरी फॉरवर्ड होगा अगर वो फाइनेंशियल ईयर 1920 में रिटर्न फाइल करते वक्त अपने लॉस को अपनी ITR में मेंशन करेगा, एंड अगर वो रिटर्न में नहीं मेंशन करेगा then वो इस लॉस को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता है। एंड लॉस की जो रिटर्न है उसको आपको with in the due date he file करना होता है। अगर आप after the due date file करोगे, बेसिकली बिलेटेड रिटर्न फाइल करोगे, then उस केस में आप लॉस को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाओगे।
फिफ्थ है इनकम टैक्स क्लियरेंस सर्टिफिकेट। ये बेनिफिट से ज़्यादा एक रिक्वायरमेंट है of filing income tax return. So practically होता क्या है, हर साल इंडिया में बाहर से लोग विजिट करते हैं फॉर बिजनेस प्रोफेशन या फिर एम्प्लॉयमेंट के लिए, and during their time in India वो इंडिया से पैसा अर्न करते हैं फ्रॉम दैट बिजनेस प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट। तो हमारा इनकम टैक्स लॉ ये बोलता है कि जब वो फॉरेनर्स इंडिया से वापस जाते हैं अपनी कंट्री में, तो उनको जाने से पहले हमारी इनकम tax authorities से एक इनकम टैक्स क्लियरेंस सर्टिफिकेट लेना होता है। इस इनकम टैक्स क्लियरेंस सर्टिफिकेट का मतलब होता है कि during their time in India उन्होंने जो भी इनकम अर्न की है इंडिया में, उस पर जो भी टैक्स बनता है वो वो डिपॉजिट कर चुके हैं। इस इनकम टैक्स क्लियरेंस सर्टिफिकेट को लेने के लिए फॉरेनर्स को इंडिया में इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी पड़ती है। Now the sixth benefit of filing income tax return is that it helps in getting insurance compensation. ये बेसिकली एक नेगेटिव बेनिफिट है of filing income tax return. So practically होता क्या है, अगर आपका किसी की गाड़ी के साथ कोई एक्सीडेंट हो गया है जिसकी वजह से आपको कुछ डैमेज हुआ है, तो आप अपने मेडिकल एक्सपेंडिचर के लिए या फिजिकल डैमेज के लिए कॉम्पनसेशन के लिए फाइल कर सकते हो। कॉम्पनसेशन का अमाउंट डिटरमाइन करने के लिए इंश्योरेंस कंपनीज या कोर्ट्स आपसे आपकी ITR की डिमांड करते हैं। आपके ITR के बेसिस पे ही ये डिटरमाइन किया जाता है कि आपकी इनकम कितनी है एंड उसके हिसाब से ही आपका इंश्योरेंस कॉम्पनसेशन भी डिटरमाइन किया जाता है। सो, ऐसे टाइम में भी इनकम टैक्स रिटर्न का होना ज़रूरी हो जाता है। Now the last benefit of filing income tax return is that it gives you an opportunity to file a revise return later on. So basically हमारा इनकम टैक्स लॉ ये बोलता है कि अगर आपने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने के बाद ये रियलाइज़ किया कि उस इनकम टैक्स रिटर्न में कुछ मिस्टेक थी, तो वो आपको ऑप्शन देता है कि आप अपनी मिस्टेक्स को करेक्ट करके एक रिवाइज रिटर्न फाइल कर सकते हो। बट ये ऑप्शन सिर्फ उन केसेस में अवेलेबल है जिन केस में आपने ओरिजिनल रिटर्न फाइल की है। अगर आपने ओरिजिनल रिटर्न फाइल ही नहीं की, देन आप रिवाइज रिटर्न नहीं फाइल कर सकते। So basically it is advisable कि अगर आप अपनी ओरिजिनल रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको आगे एक चांस मिलता है to revise your return just in case अगर आपने ओरिजिनल रिटर्न फाइल करते वक्त कुछ मिस्टेक कर दी है तो। सो टू समराइज, जिस केस में आपके लिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है उस केस में तो आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करोगे ही, अदरवाइज आपके ऊपर फाइन और पेनल्टी लगाई जा सकती है। बट जिस केस में आपके लिए ये फाइल करना मैंडेटरी नहीं है उस केस में भी आप वॉलंटरीली अपनी मर्जी से इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हो। It shows that you are a responsible citizen and you have a respect for tax laws of the country. And income tax return file करना आपको बिजनेस में और आपकी आगे आने वाली ट्रांजैक्शंस में बहुत हेल्प करता है।
जो बेनिफिट्स अभी हमने डिस्कस किए उसके अलावा भी और बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बट मैंने अपनी presentation के लिए इन सेवन बेनिफिट्स को ही चूज किया है। If you have any questions relating to the benefits of filing income tax return, please drop them in the comment box and I'll try to answer that. Thank you so much for your time. If you like the video, please like and subscribe for future video notification.